बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Exercise twenty point five, question number six. Find the condition that one root of ax square plus bx plus c is equal to zero, a is not equal to zero may be. Part three है इसका, additive inverse of the others. Same वही प्रोसीजर है। एडिटिव इनवर्स हम देख लेते हैं किसे कहते हैं। जब कोई भी नंबर हमारे पास हो, मीन्स जैसे हम फाइव लेते हैं तो फाइव के अंदर कोई नंबर प्लस करें कि हमारे पास उसका आंसर ज़ीरो आ जाए तो वो माइनस फाइव ही होगा। अगर हम फाइव में ऐड कर देते हैं माइनस फाइव को तो फाइव और प्लस माइनस माइनस का फाइव प्लस ज़ीरो हो जाएगा। तो ये कहलाता है एडिटिव इनवर्स। प्लस फाइव का एडिटिव इनवर्स होगा माइनस फाइव और माइनस फाइव का एडिटिव इनवर्स होगा प्लस फाइव। इसी तरह से कोई सा भी नंबर लें तो उसके साइन चेंज होगी और जब हम उसे प्लस करेंगे वो ज़ीरो के इक्वल आता है तो वो उसका एडिटिव इनवर्स कहलाएगा। अब हम अपना क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अल्फ़ा बीटा हमारे पास रूट्स है और इक्वेशन है हमारे पास a x square plus b x plus c is equal to zero. A equal होगा ए के और बी इक्वल होगा बी के और सी इक्वल होगा सी के। इसे सॉल्व करते हैं। सम ऑफ the root और प्रोडक्ट ऑफ the root मालूम करेंगे। अल्फा प्लस बीटा हमारे पास सम होगा और ये इक्वल होता है माइनस बी अपॉन ए के। इसी तरह से प्रोडक्ट अल्फा बीटा इक्वल होगा हमारे पास सी अपॉन ए के। तो ये हमारे पास हो जाएगी इक्वेशन वन और इसे हम लिख देंगे इक्वेशन टू। अब अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन हमें क्या दी हुई है, एक रूट हमें कहा है कि वो एडिटिव इनवर्स है दूसरे रूट का। फॉर एग्जांपल हम एक रूट लेते हैं अल्फा और दूसरा रूट है हमारे पास बीटा, ये इसके इनवर्स के इक्वल होगा। तो अल्फा का इनवर्स हमारे पास क्या होगा, प्लस का अल्फा है तो माइनस का अल्फा होगा इसका इनवर्स, तो दूसरा रूट हमारे पास आ जाएगा माइनस अल्फा। अब हम यहाँ से सम और प्रोडक्ट इनकी मालूम कर लेते हैं। Alpha plus beta sum of the roots हमारे पास आएगा, अल्फा की जगह हम अल्फा ही रखेंगे, alpha plus beta is equal to alpha की जगह अल्फा ही आएगा क्योंकि अल्फा अल्फा के इक्वल है, और बीटा की जगह हम रखेंगे minus alpha. Alpha plus minus minus का अल्फा आएगा, माइनस होगा तो हमारे पास ज़ीरो के इक्वल आ जाएगा। तो अल्फा प्लस बीटा इक्वल आ रहा है ज़ीरो के, और इसके प्रोडक्ट देख लेते हैं हम। प्रोडक्ट होती है अल्फा बीटा, अल्फा है हमारे पास अल्फा और मल्टीप्लाई होगा बीटा के साथ, बीटा की वैल्यू है minus alpha, plus minus minus alpha और अल्फा अल्फा स्क्वायर हो जाएगा। तो अल्फा बीटा की वैल्यू हमारे पास आ रही है माइनस अल्फा स्क्वायर। अब यहाँ से हम कंपेयर कर लेते हैं, a alpha plus beta zero के इक्वल है और यहाँ पर अल्फा प्लस बीटा हमारे पास माइनस बी अपॉन ए के इक्वल है। तो कंपेयर करेंगे इक्वेशन वन और थ्री को, कंपेयर करेंगे इक्वेशन वन और थ्री को। इक्वेशन वन है हमारे पास minus b upon a is equal to zero, minus b is equal to a यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, इस साइड पे जाएगा तो मल्टीप्लाई होगा। ज़ीरो के साथ किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास ज़ीरो के इक्वल ही आता है। और इसे हम लिख सकते हैं b is equal to zero, क्योंकि ये माइनस की साइन इसके साथ आ रही है, माइनस के साइन के साथ हम अगर इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ज़ीरो के इक्वल हो जाएगा। तो इसे हम यूँ भी लिख सकते हैं। अब यहाँ पर कंडीशन हमारे पास आ गई तो यही आंसर है हमें। पार्ट फोर है इसका, इसमें हमें कहा है multiplicative inverse of the other. Multiplicative inverse ये होता है, फॉर एग्जांपल हमारे पास एक नंबर है टू, इसके साथ हम किसी नंबर को मल्टीप्लाई करें कि वो इक्वल हो जाए वन के, तो वन अपॉन टू के साथ अगर हम इसे मल्टीप्लाई करते हैं ये कैंसिल हो जाएगा और ये वन के इक्वल आ जाएगा। तो इसी चीज़ को देखते हुए टू मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है वन अपॉन टू का और one upon two multiplicative inverse है टू का। सॉल्व करते हैं। स्टार्टिंग में उसी तरीके से ही है, अल्फा बीटा ए इक्वल होगा ए के, B is equal to B and C is equal to C. Sum of the roots, product of the root, alpha plus beta equal होगा माइनस बी अपॉन ए के और अल्फा बीटा इक्वल होगा सी अपॉन ए के। ये इक्वेशन वन और ये हमारे पास आएगी इक्वेशन टू। अब according to according to the given condition, given condition है multiplicative inverse of the other. एक रूट अगर हमारे पास अल्फा है, मैंने सब में अल्फा ही लिया है लेकिन आप बीटा भी ले सकते हैं क्योंकि अल्फा और बीटा दोनों का कर सकते हैं। अगर बीटा लेते हैं तो beta is equal to beta आएगा और alpha is equal to minus one upon beta आएगा और बीटा हमारे पास इक्वल होगा वन अपॉन अल्फा के। सम ऑफ the roots मालूम कर लेते हैं। अल्फा अल्फा के इक्वल है प्लस बीटा हमारे पास आ रहा है वन अपॉन अल्फा और प्रोडक्ट इनकी होगी alpha beta is equal to alpha is equal to alpha और बीटा की जगह हम लिखेंगे one upon alpha. L C M ले लेंगे, अल्फा ही आएगा हमारे पास। यहाँ पर अपनी आसानी के लिए वन लिख सकते हैं आप, मल्टीप्लाई होगा तो alpha square plus alpha alpha के साथ कैंसिल और यहाँ पर वन आएगा।
आ रही है अल्फ़ा प्लस बीटा की वैल्यू। इसे हम कह लेते हैं इक्वेशन थ्री, और यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा अल्फ़ा अल्फ़ा के साथ, तो हमारे पास अल्फ़ा बीटा इक्वल आ रहा है वन के। अब एडिटिव इनवर्स में हमारे पास यहाँ से plus sum of the roots से वैल्यू आ गई थी, यहाँ पर हमारे पास आ जाएगी प्रोडक्ट ऑफ the root से वैल्यू। तो हम इसको कंपेयर कर लेते हैं सिर्फ प्रोडक्ट वाले को। इक्वेशन टू और फोर को कंपेयर कर रहे हैं। इक्वेशन टू है हमारे पास सी अपॉन ए इक्वल होगा ये वन के, तो यहाँ से हमारे पास वैल्यू आ जाएगी a c is equal to a side पर जाएगा तो वन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो सी हमारे पास इक्वल आ जाएगा ए के। यही हमारे पास इसका आंसर।